तो आज के लेक्चर में Transformation Law of Tensors ये हम करने वाले हैं, ठीक है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज का लेक्चर, क्योंकि मेनली जो क्वांटिटीज हैं वो टेंसर्स कब बनती है, जब उनका एक पर्टिकुलर, या मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि एक सर्टेन ट्रांसफॉर्मेशन रूल होगा, अगर उसको वो एंटिटीज फॉलो कर रही हैं तभी आप उन एंटिटीज को क्या कह सकते हो, टेंसर्स कह सकते हो। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आज transformation law of tensors, transformation law of tensors, tensors का Transformation Law. तो यहाँ पर हम थ्योरी कवर कर रहे हैं क्योंकि जो क्वेश्चंस हैं इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो अपन जैसे ही थ्योरी कंप्लीट होती है उसके बाद एक साथ हम लेंगे उनको और उनको कवर करेंगे। तो transformation law of tensors, transformation मैंने आपको बताया था पैरामीट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन क्या था, उसके अंदर मैंने एक इक्वेशन आपको इस तरह से बताया था कि अगर सपोज एक कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स आई है और दूसरा कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है, एक्स बार आई, ये दो कोऑर्डिनेट सिस्टम मैंने लिए थे। और जब एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में आप जाओगे, ठीक है, तब मैंने बताया था कि जो एक्स आई कोऑर्डिनेट्स हैं वो एक्स बार आई कोऑर्डिनेट्स के फंक्शन बनेंगे और एक्स बार आई कोऑर्डिनेट के जो कंपोनेंट्स हैं वो एक्स आई के कंपोनेंट्स के फंक्शंस बनेंगे। ये मैंने वहां पर आपको बताया था। और इस तरह से कुछ रिलेशंस लिखे थे, जैसे अगर मैं ये लिखूं x bar I, x bar I, ठीक है, या इस तरह से लिख देता हूं मैं इसको x bar j, x bar j क्या बनेगा, फंक्शन ऑफ एक्स आई जितने कोऑर्डिनेट्स हैं, यानी कि x one, x two up to x n, इन सभी का फंक्शन बनेगा। इसका जब मैंने डेरिवेटिव किया था तो अगर आपको ध्यान हो तो मैंने ये किया था d x bar j equal to किसके आ गया था, del x bar j by del x i और डी एक्स आई, ठीक है। अब ध्यान रखना आप, आई यहां पर डमी इंडेक्स बन गया है, रिपीट हो गया है लोअर और अपर पार्ट में, तो आई यहां पर क्या है, डमी इंडेक्स, इसलिए आई पर समीशन है। आई पर समीशन होने का मतलब है पहली टर्म क्या बनेगी, del x bar j by del x one d x one plus del x bar j by del x two d x two plus so on del x bar j by del x n d x n. तो ये मैं पहले ही बता चुका हूं आपको, आइंस्टाइन समेशन कन्वेंशन से ये रिजल्ट मैंने लिख दिया है, इस तरह से होगा। अब यहां पर देखिए आप, Transformation rule, again transformation rule की अपनी एक डेरिवेशन है, उसके अकॉर्डिंग ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स डिराइव होते हैं, लेकिन हमें चूंकि ऑब्जेक्टिव फॉर्म में फॉर्मूले याद रखने हैं, एग्जाम देना है, उसके हिसाब से मैं डायरेक्ट रिजल्ट्स बता रहा हूं। अगर इस एक्सप्रेशन में मैं dx को सपोज a से रिप्लेस कर दूं, dx की जगह मैं क्या लिख रहा हूं, a, क्या होगा देखो यहां पर dx की जगह a लिखा मैंने तो a बार j हो गया इधर, तो a bar j equal to इधर dx की जगह मैंने a लिखा तो ये बन गया ai, और बाकी del x bar j by del x i. तो ये आपका ट्रांसफॉर्मेशन रूल आ गया किसका, ए आई का। तो ए आई क्या है आपका, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर। क्या है ये, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर, लास्ट लेक्चर में हमने डिफाइन किया है। और ये किस कोऑर्डिनेट सिस्टम में है, एक्स आई कोऑर्डिनेट सिस्टम में। ये कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर किस में है, X bar I coordinate system में। अब आप इससे कंफ्यूज मत हो कि बार पर जे लगा हुआ है तो यहां मैं जे लिखूं, कोई दिक्कत नहीं है, आप आई लिखो यहां पर जे लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। जिस एंटिटी पर बार लगा हुआ है उसको मैं क्या कहूंगा, एक्स बार आई सिस्टम की क्वांटिटी, और जिस पर बार नहीं लगा हुआ है उसको मैं किसकी कहूंगा, एक्स आई सिस्टम की क्वांटिटी या एस एक्स आई सिस्टम की एंटिटी। तो एक तो एक्स आई सिस्टम की है एंटिटी, दूसरी एक्स बार आई सिस्टम की है, यानी कि एक कोऑर्डिनेट सिस्टम से दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में जब आप जाते हो तो एक रिलेशन बन गया। इसी को हम क्या कहते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन लॉ। और ये किसके लिए बन रहा है, कॉन्ट्रावेरिएंट इंडेक्स के लिए। याद रखने का तरीका, अभी जब मैं अलग-अलग रूल्स यहां पर आपको बताऊंगा उससे आपको एक पैटर्न बनेगा, ठीक है। चार पांच रूल्स मैं लिखूंगा, चौथे या पांचवें रूल तक जब अपन पहुंचेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर कट, आपको कोई भी टेंसर दिया जाएगा, आप आसानी से उसका रूल लिख पाएंगे। तो किस तरह से लिखूंगा देखो मैं, तो ट्रांसफॉर्मेशन लॉ ऑफ टेंसर्स, और इसमें सबसे पहला मैं लिख रहा हूं law of transformation, law of transformation of contravariant vector, contravariant vector, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इससे, आपको कोई भी टेंसर दे दिया जाता है और आपसे सीधा पूछ लिया जाता है कि इसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल क्या होगा। तो अगर कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर ले रहा हूं मैं, ठीक है, तो उसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल तो सिंपल सा देखिए आप, ए आई मैंने ले लिया, ये क्या है, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर, इसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल मुझे लिखना है। तो ये तो किस सिस्टम में, एक्स आई सिस्टम में हो गया। अब मैं बार वाले सिस्टम में इसको ले लेता हूं ए बार, ए पर बार लगा दिया, और आई इंडेक्स है तो इस आई के अलावा कोई भी दूसरी इंडेक्स ले लूंगा मैं। सपोज मैंने जे ले लिया, क्या ले लिया, जे, ये लिखा है इक्वल टू, इक्वल टू।
तो दो टर्म तो ये होंगी, ठीक है। अब एक एक्सप्रेशन यहां पर एक टर्म और आएगी, क्या आएगी यहां पर, जे अपर में है, जे कहां पर है, अपर में, तो क्या लिखेंगे अपन, del x bar j, del x bar j, यानी कि जो इंडेक्स अपर में है वो इधर भी अपर में ही आपको रखनी है, और यहां पर जो इंडेक्स अपर में है वो लोअर में जाएगी, लोअर में होती तो अपर में जाती, तो आई यहां अपर में है तो ये लोअर पार्ट पर चला गया, डेल एक्स आई, क्योंकि यहां पर जो इंडेक्स होगी उसको हमें डमी इंडेक्स बनाना है, तो आई तो डमी इंडेक्स हो गया, ठीक है। तो अगर राइट हैंड साइड में आप देखो एक्सप्रेशन, राइट वाला जो एक्सप्रेशन है इसमें रियल इंडेक्स क्या है, जे, रियल इंडेक्स क्या है, जे, और वो कहां पर है, अपर में है। लेफ्ट हैंड साइड में जो एक्सप्रेशन है उसमें आप देखो रियल इंडेक्स क्या है, जे, और वो भी क्या है, अपर में है। तो ये चीज फॉलो होनी चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड में जो इंडेक्स अपर में है उसको राइट में भी अपर में ही रहना चाहिए। लेफ्ट में अगर इंडेक्स आपकी लोअर पार्ट पर होगी तो फिर वो राइट साइड में भी किस पर जाएगी, लोअर पार्ट पर। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन रूल किसका बन गया, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर का। अब मैं दूसरा लिखता हूं, देखो second, law of transformation, law of transformation of covariant vector, of covariant vector. चलिए ये मैंने कोवेरिएंट वेक्टर ले लिया ए आई, ठीक है, लोअर पार्ट पर, क्योंकि सबस्क्रिप्ट लगाएंगे कोवेरिएंट वेक्टर में बाई, ठीक है, कोवेरिएंट वेक्टर इस तरह से लिखते हैं हम ए आई, इसके करस्पॉन्डिंग ए बार में लिखूंगा मैं, तो ए बार में क्या लगा दिया मैंने, जहां पर आई लोअर पार्ट पर है तो यहां पर इसके करस्पॉन्डिंग जे मैंने यहां पर लगा दिया लोअर पार्ट पर, ये हो गया। अब आप देखो राइट लेफ्ट में जो इंडेक्स अपर में है वो राइट में भी अपर में रहेगी, लेफ्ट में अगर कोई इंडेक्स लोअर में है तो राइट में भी लोअर इंडेक्स बनेगी। तो ये जे अब लोअर पार्ट पर आ रहा है तो मैं क्या लिखूंगा नीचे डिनोमिनेटर पर, del x bar j, del x bar j, j lower पर चला गया और ये आई अपर में चला जाएगा, डेल एक्स आई। तो आई तो क्या है, बार नहीं है, ए आई पर बार नहीं है, तो जब जहां पर आई लगा रहे वहां पर बार नहीं लगाया मैंने, लेकिन जे जहां पर आ रहा है वहां पर बार है, इसलिए जे जहां पर लगाया वहां पर क्या लगाया मैंने, बार। तो जे लोअर पार्ट पर है तो यहां पर भी जे किसमें आ गया, लोअर पार्ट में। एक चीज और ध्यान रहे आपको जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखनी है। अगर मैं इस तरह से लिख रहा हूं del x i by del x j, तो मैंने आपको बताया था कि ये क्या बनता है, क्रोनिकर डेल्टा आई जे। क्या बनेगा, क्रोनिकर डेल्टा आई जे। अगर मैं ये लिखूं del x i by del x bar j, अब ये क्रोनिकर डेल्टा नहीं है, ध्यान रहे आपको, ये क्रोनिकर डेल्टा नहीं है। क्यों? क्रोनिकर डेल्टा तभी बनेगा जब ऊपर और नीचे जो कोऑर्डिनेट्स आ रहे हैं वो सेम सिस्टम के हैं। यहां पर ऊपर वाला कोऑर्डिनेट किसका है, एक्स आई का, नीचे वाला कोऑर्डिनेट किसका है, एक्स आई का, किसी पर भी बार नहीं है।
लेकिन यहां देखो आप, ये तो एक्स आई का है और ये एक्स बार आई का हो गया। तो डिफरेंट सिस्टम्स के कोऑर्डिनेट्स अगर हो रहे हैं तो फिर वो क्रोनिकर डेल्टा नहीं बनेगा। अगर मैं ये लिख दूं del x bar i by del x bar j, अब दोनों बार वाले हैं तो अब ये क्रोनिकर डेल्टा बन जाएगा आई जे, और साथ ही ये बार में बनेगा क्योंकि ऊपर नहीं, दोनों पर बार है तो बार वाला बनेगा, और दोनों पर ही बार नहीं है तो फिर डेल आई जे बनेगा। एक पर बार है एक पर बार नहीं है तो फिर वो क्रोनिकर डेल्टा नहीं बनेगा। तो ये डायरेक्ट चीजें आपसे एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो ये आपका ट्रांसफॉर्मेशन रूल हो गया किसका, कोवेरिएंट वेक्टर का। अब तीसरा मैं लिखता हूं, देखो मिक्स्ड टेंसर का लिखते हैं, मिक्स्ड टेंसर। मिक्स्ड टेंसर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल मैं लिखकर बताता हूं आपको। सपोज ये टेंसर मैंने ले लिया ए आई जे, ए आई जे, ये मिक्स्ड टेंसर है क्योंकि इसमें कॉन्ट्रावेरिएंट इंडेक्स भी है, इसमें कोवेरिएंट इंडेक्स भी है। तो इसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल लिखें, इसके करस्पॉन्डिंग बार वाले सिस्टम में ए बार ले लिया मैंने और नई ये इंडेक्स ले लूंगा मैं, सपोज एल ले लिया मैंने और इधर मैंने एम ले लिया, ठीक है। आई के करस्पॉन्डिंग एल लिया, जे के करस्पॉन्डिंग एम लिया। अब इसका जब ट्रांसफॉर्मेशन रूल लिखोगे तो ट्रांसफॉर्मेशन रूल लेफ्ट में जो इंडिसेज है उनके हिसाब से लिखा जाएगा। लेफ्ट में जो अपर में है यहां पर भी अपर में रहेगा, लेफ्ट में जो लोअर पार्ट में है यहां पर भी लोअर पार्ट में रहेगा। तो एल यहां पर अपर इंडेक्स है तो मैं क्या लिखूंगा, डेल एक्स बार एल, और एल के करस्पॉन्डिंग आई है तो आई नीचे चला गया, ये डेल एक्स आई। अब एम यहां पर कहां है, लोअर पार्ट पर, तो बार वाला लोअर पार्ट में रहेगा तो डेल एक्स बार एम, और एम के करस्पॉन्डिंग जे यहां लोअर में है तो ये अपर में चला गया डेल एक्स जे। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन रूल किसका हो गया, मिक्स्ड टेंसर का। इसको देखते हुए अब आप किसी भी टेंसर का रूल लिख सकते हो, इसी पैटर्न से आपको लिखना है, और जो भी एंटिटीज इन ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स को फॉलो करेंगी उन्हें हम क्या कहेंगे, टेंसर्स कहेंगे। अब जैसे मैं कोई भी रूल लिखूं, आपसे अगर मैं ये कहूं कि इसका रूल लिख के बताओ, ए आई जे ले लिया मैंने और सपोज के और ये मैंने पी ले लिया, ये कोई भी सपोज एंटिटी है या टेंसर है, तो इसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल क्या होगा। आप ये तो एक्स आई सिस्टम में हो गया, मैं इसको बार वाले सिस्टम में लिखूंगा, ये बार लिख लिया मैंने। बार में आई और जे के लिए अब दो कोऑर्डिनेट ऊपर हैं तो यहाँ दो लेने पड़ेंगे, दो इंडेक्स ऊपर हैं तो ये मैंने एल एम ले लिया, और के और पी है तो यहाँ मैंने चलो आर और एस ले लिया। कोई भी इंडेक्स ले सकते हो, ठीक है, जितने इंडेक्स यहाँ पर है उतने इंडेक्स इधर लोगे। अब देखो आप पहले एल के लिए लिखें तो डेल एल बार वाला है, अपर में है तो अपर में रहेगा del x bar L, L के करस्पॉन्डिंग आई है तो ये आई लोअर में चला गया।
फिर एम भी अपर में है तो del x bar m by m के करस्पॉन्डिंग जे है तो डेल एक्स जे। ये तो अपर इंडेक्स के लिए हो गया। लोअर पार्ट पर आर और एस है तो ये डेल एक्स बार आर, ठीक है, और आर के करस्पॉन्डिंग के है तो डेल एक्स के अपर में चला गया। फिर एस लोअर में आएगा तो del x bar S, S के करस्पॉन्डिंग पी है तो ये पी आपका अपर में चला गया, ठीक है। तो अगर कोई भी टेंसर है उसका ट्रांसफॉर्मेशन रूल आपसे पूछा जाए एग्जाम के अंदर तो आप इस तरह से लिख सकते हो। याद चेक करने का तरीका है, देखो आई रिपीट हो गया, ठीक है, जे रिपीट हो गया, के रिपीट हो गया, पी रिपीट हो गया। अपर में कौन कौन बचे, एल और एम, यहां पर भी एल एम है। लोअर में कौन कौन बचे, आर और एस, यहां पर भी आर और एस है। तो जो लेफ्ट साइड में इंडिसेज हैं उसी तरह से पैटर्न बनाते हुए हमें राइट साइड में लिखना है। लेफ्ट वाली इंडेक्स केवल रियल इंडेक्स होंगी, बाकी सारी इंडेक्स क्या बनेंगी, डमी बनेंगी, ठीक है। यानी जो लोअर में है वो अपर में भी लगेंगी। तो इस तरह से किसी भी टेंसर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल लिखा जा सकता है। कोई भी एंटिटी अगर ये रूल सेटिस्फाई करेंगी तब वो एंटिटी क्या कहलाएंगी, टेंसर कहलाएंगी। अब कुछ एक पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट जो मैं यहां पर आपको नोट करवा रहा हूं, नोट डालकर लिखिए, नोट, ठीक है। अब इनको मैं प्रूफ नहीं कर रहा हूं, मैं डायरेक्ट जो भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है इससे रिलेटेड वो मैं लिखवा रहा हूं। Number one, number one, Kronecker del I J is, एक डेफिनेशन और मैं बता देता हूं पहले आपको, एक डेफिनेशन आप लिख लीजिए, इनवेरिएंट। इनवेरिएंट, इनवेरिएंट क्या होता है? इनवेरिएंट के अंदर यह है कि अगर कोई भी एंटिटी आई आपके पास है, ये इनवेरिएंट कहलाएगा अगर I equal to किसके हो, आई बार के हो, I equal to I bar. यानी दो कोऑर्डिनेट सिस्टम है, एक X I system, X I system में एंटिटी को मैं क्या लिख रहा हूं, आई से, एक्स बार आई सिस्टम में उसी एंटिटी को मैं किससे लिख रहा हूं, आई बार आई, आई बार से, ठीक है। अगर ये दोनों सेम है, अगर ये दोनों सेम है तब हम कहेंगे कि ये जो एंटिटी आई है वो क्या कहलाएगा, इनवेरिएंट कहलाएगा, ठीक है, इनवेरिएंट। तो जब भी इनवेरिएंट कहीं मैं बोलूं इसका मतलब I equal to किसके है, आई बार के। किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम में ले जाओ आप, वो हमेशा इक्वल ही रहेगा, सेम ही रहेगा। तो ये तो इनवेरिएंट हो गया। पहला पॉइंट मैं यहां पर लिखवा रहा था आपको, Kronecker del I J, Kronecker del I J is a mixed tensor of second order, mixed tensor of second order order and and it is an invariant, and it is an invariant. तो क्रोनिकर डेल्टा सेकंड ऑर्डर का मिक्स्ड टेंसर होगा और साथ में ये क्या होगा, इनवेरिएंट होगा। ठीक है, आसानी से प्रूव किया जा सकता है, वो मैं अब ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, आपको जाना है तो जो भी बुक आपके पास है, ठीक है, इन जनरल जो अच्छे से दिया हुआ है टेंसर, जेपीएच की बुक में बहुत अच्छा दिया हुआ है, जेपीएच की किताब से आप पढ़ सकते हो। तो क्रोनिकर डेल आई जे क्या है, मिक्स्ड टेंसर है और साथ ही ऑर्डर आप देख सकते हो सेकंड ऑर्डर का है, दो इसकी रैंक है सेकंड ऑर्डर का, और साथ में ये इनवेरिएंट बनेगा, यानी कि del I J equal to del bar I J. ठीक है, इनवेरिएंट का मतलब I equal to I bar. ठीक है, एक तो ये प्रॉपर्टी। सेकंड लिखेंगे इसमें, second number two, law of transformation, law of transformation of tensors, law of transformation of tensors is transitive, is transitive, that is, that is it forms a group, that is it forms a group. तो टेंसर्स का जो ट्रांसफॉर्मेशन रूल है वो ट्रांजिटिव होगा। ट्रांजिटिव का मतलब क्या है यहां पर? ट्रांजिटिव का मतलब ये है कि कोई भी रूल है जो एक्स आई सिस्टम से एक्स बार आई सिस्टम में फॉलो कर रहा है, कोई भी रूल है जो एक्स आई सिस्टम से एक्स बार आई सिस्टम में फॉलो कर रहा है and X bar I system से X double bar I system में फॉलो कर रहा है। ट्रांजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन रूल का मतलब क्या है, ए से बी में ट्रू है, बी से सी में ट्रू है, तब वही रूल ए से सी में होना चाहिए। तब क्या इंप्लाइज करना चाहिए, ये इंप्लाइज करना चाहिए एक्स आई से एक्स डबल बार आई में भी ट्रांसफॉर्मेशन रूल होल्ड करेगा। यानी कि अगर कोई ट्रांसफॉर्मेशन रूल एक्स आई से एक्स बार आई में होल्ड कर रहा है, एक्स बार आई से एक्स डबल बार आई में होल्ड कर रहा है, वही रूल, वही रूल एक्स आई से एक्स डबल बार आई में भी होल्ड करना चाहिए। अगर ऐसा है तब हम कहते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन रूल कैसा है, ट्रांजिटिव है। अब पॉइंट क्या है यहां पर, कोई भी टेंसर अगर आपको दिया जाए और उसके लिए ट्रांजिटिव रूल आपसे पूछा जाए तो आपको इतना सा याद रखना है कि टेंसर्स के अंदर ट्रांजिटिव रूल हमेशा फॉलो करता है निश्चित रूप से। अब टेंसर का नाम बदलकर आपसे कुछ भी पूछ लिया जाए, आपसे वेक्टर पूछ लिया जाए कि contravariant vector transitive rule follow करेगा या नहीं, तो आप कहोगे कि करेगा, क्योंकि कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर टेंसर की तो एक पर्टिकुलर फॉर्म है। कोवेरिएंट वेक्टर है, ट्रांजिटिव रूल को फॉलो करेगा। मिक्स्ड टेंसर है, ट्रांजिटिव रूल को फॉलो करेगा। कोई भी टेंसर है ट्रांजिटिव रूल को हमेशा फॉलो करेगा। और अगर टेंसर ट्रांजिटिव रूल को फॉलो कर रहा है तब हम ये कहते हैं टेंसर में कि वो ग्रुप बनाएगा। क्या बनाएगा? ग्रुप। तो अगर आपसे पूछा जाए कि टेंसर्स का ट्रांसफॉर्मेशन रूल ग्रुप बनाएगा या नहीं बनाएगा, तो अपन क्या कहेंगे कि बनाएगा निश्चित रूप से, चाहे वो कोई भी टेंसर हो। कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल ग्रुप बनाएगा, कोवेरिएंट वेक्टर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल ग्रुप बनाएगा, मिक्स्ड टेंसर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल ग्रुप बनाएगा, किसी भी टेंसर का ट्रांसफॉर्मेशन रूल ग्रुप बनाएगा या ट्रांजिटिव होगा। इसका मतलब एक ही है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपसे पूछा जा सकता है। तीसरा इसके अंदर जो पॉइंट है, तीसरा point, if if transformation is, if transformation is, अगर इस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन आपको दे रखा है x bar i x bar j, इस तरह लिख दिया मैंने, x bar j equal to A I j, A I j, या इस तरह से मैं लिख देता हूं ए जे आई, इधर ले लिया मैंने ए जे आई और x i, x i, then then its rule, then its rule is same as contravariant vector, is contravariant vector. ठीक है, अगर इस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन रूल है इस तरह का, तब मैं कह रहा हूं कि ये रूल किसको फॉलो करेगा, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर के रूल को फॉलो करेगा। कैसे करेगा आप देखो यहां से, अगर एक्स आई के रेस्पेक्ट में मैं इसका डेरिवेटिव कर दूं, del x bar j by del x i मैंने कर दिया, एक्स आई के रेस्पेक्ट में क्या बना, ए जे आई बन गया, ए जे आई, क्योंकि एक्स आई के रेस्पेक्ट में एक्स आई का तो वन हो गया। अब ए जे आई की वैल्यू मैं यहां पर रख रहा हूं ऊपर वापस, तो क्या बनेगा देखो, x bar j equal to A J I, A J I का मान मैं यहां से लिख रहा हूं कितना है, del x bar j by del x i, ठीक है, यहां पर वैल्यू रख दी और इनटू किसके है, एक्स आई के। आप देख सकते हो कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर का यही रूल था, बस ए की जगह वहां क्या था, ए, वो एक्स की जगह ए था, यहां पर भी एक्स की जगह ए था, तो a bar j equal to A i और del x bar j by del x i. तो ये रूल किसका है, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर का। तो अगर आपको इस तरह से दे दिया जाए कि ये ट्रांसफॉर्मेशन रूल अगर फॉलो हो रहा है, इसका मतलब जो कोऑर्डिनेट एक्स आई है उसका बिहेवियर किसकी तरह होगा, कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर की तरह होगा। ठीक है, चौथा पॉइंट इसके अंदर, fourth point, फोर्थ, फोर्थ पॉइंट में लिखो, अगर ट्रांसफॉर्मेशन रूल इस तरह का है, Transformation Law अगर इस तरह से लिखा हुआ है, x bar I equal to equal to A I M, A I M और एक्स एम, एक्स एम और प्लस सपोज बी आई, जहां ए और बी कांस्टेंट है, ए और बी क्या है, constant. Then there is, then there is no distinction, no distinction between contravariant and covariant vector. ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि क्या कोई इस तरह का रूल है जिस रूल पर कॉन्ट्रावेरिएंट और कोवेरिएंट वेक्टर सेम हो जाएंगे, कोई अंतर नहीं होगा, नो डिस्टिंक्शन। नो डिस्टिंक्शन का मतलब है दोनों में कोई अंतर नहीं होगा। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन रूल है। अगर कोई भी कोऑर्डिनेट सिस्टम इस ट्रांसफॉर्मेशन रूल को सेटिस्फाई कर रहा है तब कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर और कोवेरिएंट वेक्टर में कोई भी अंतर नहीं होगा। याद रखने का तरीका फिर से देखो, अपर में आई है, इस वाली फर्स्ट उसमें देखो टर्म में एम तो क्या हो गया डमी इंडेक्स, तो फर्स्ट वाली टर्म में एक ही रियल इंडेक्स कौन सा है आई, और दूसरी टर्म में भी एक ही रियल इंडेक्स कौन सा है आई, और आई किसमें चल रहा है थ्रू आउट अपर में चल रहा है। तो अगर इस तरह का रूल कोई भी कोऑर्डिनेट सिस्टम फॉलो कर रहा है तब वहां पर कॉन्ट्रावेरिएंट वेक्टर और कोवेरिएंट वेक्टर क्या होंगे, सेम होंगे, उनमें किसी भी तरह का कोई डिस्टिंक्शन, कोई भी अंतर नहीं होगा। तो यहां पर हमने आज इस लेक्चर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स के टेंसर्स के ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स किस तरह से बनेंगे ये हमने पढ़ा इसके अंदर, ठीक है। और साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट इससे रिलेटेड चार पांच जो भी पॉइंट्स हैं वो हमने यहाँ पर देखे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन रूल्स का जो फायदा है वो ये है कि आपको अगर कोई भी कंपोनेंट एक कोऑर्डिनेट सिस्टम में किसी एंटिटी के दे रखे हैं तो फिर ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्मेशन रूल लगाकर आप दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में उसी एंटिटी के कंपोनेंट्स फाइंड कर सकते हो। सपोज आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में वैल्यू दे रखी है तो आप किसी दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में उसके कंपोनेंट निकाल सकते हो कि क्या होंगे। अगर वो टेंसर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा तब मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो फिजिकल बिहेवियर है एंटिटी का वो चेंज नहीं होगा। अगर एक्स आई सिस्टम में कोई भी एंटिटी वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रही है तो एक्स बार आई सिस्टम में भी उसको वेलोसिटी ही बनना चाहिए, ठीक है। अगर एक्स आई सिस्टम में वो एक्सीलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है तो फिर एक्स बार आई सिस्टम में भी उसको एक्सीलरेशन ही बनना पड़ेगा, एक्सीलरेशन ही होगा अगर ट्रांसफॉर्मेशन रूल टेंसर्स वाला है। तो टेंसर्स के लिए इंपॉर्टेंट चीज है कि टेंसर का जो इक्वेशन है, कोई भी वो अगर एक सिस्टम में फॉलो हो रहा है तो फिर वो हर सिस्टम में जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो उसकी क्या होगी, फॉलो होगी। तो ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज आज हमने की है, इससे आगे फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं।